हेलो स्टूडेंट्स, इस video में फिर से आप लोगों का स्वागत है। इस video में हम लोग व्युत्क्रम सूत्र को देखेंगे। हमने पिछले video में इसके और जो महत्वपूर्ण सूत्र थे उसको देखे थे। अब इस video में और भी महत्वपूर्ण सूत्र को देखेंगे ताकि आप लोगों को प्रश्नावली के क्वेश्चन बनाने में किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। तो व्युत्क्रम सूत्र भी बहुत ही महत्वपूर्ण सूत्र होता है। तो चलिए देखते हैं व्युत्क्रम सूत्र। ठीक है, व्युत्क्रम सूत्र को देखेंगे तो इसमें जो पहला सूत्र जो है वह साइन थीटा है। तो साइन थीटा इक्वल होता है one upon cosec theta. Sine theta equal होता है वन अपान कोसेक थीटा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब कॉस थीटा का जो व्युत्क्रम फार्मूला होता है वन अपान सेक थीटा होता है। ठीक है, उसके बाद टेन थीटा इक्वल होता है वन अपान कॉट थीटा होता है। फिर नेक्स्ट सूत्र है cot theta equal one upon tan theta होता है स्टूडेंट्स। अब सेक थीटा इक्वल होता है वन अपान कॉस थीटा होता है। फिर नेक्स्ट सूत्र है कोसेक थीटा का जो सूत्र है वो वन अपान साइन थीटा होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, इसी प्रकार से टेन थीटा और कॉट थीटा का अन्य सूत्र है, जैसे कि टेन थीटा इक्वल होता है sine theta upon cos theta होता है और कॉट थीटा इक्वल होता है कॉस थीटा बटे साइन थीटा। एक बार इस सूत्र को और रिवाइज कर लेते हैं ताकि आप लोगों को अच्छी तरीक़ा से याद हो जाए। तो साइन थीटा इक्वल होता है वन अपान कोसेक थीटा और कॉस थीटा इक्वल होता है वन अपान सेक थीटा और टेन थीटा इक्वल होता है वन अपान कॉट थीटा और कॉट थीटा इक्वल होता है वन अपान टेन थीटा और सेक थीटा इक्वल होता है वन अपान कॉस थीटा और कोसेक थीटा इक्वल होता है वन अपान साइन थीटा और टेन थीटा इक्वल होता है sine theta upon cos theta और कॉट थीटा इक्वल होता है cos theta upon sine theta. इसी तरह से और, और बहुत महत्वपूर्ण फार्मूला है, जैसे कि sine square theta equal one minus cos square theta होता है और sine square theta plus cos square theta equal एक होता है और sec square theta equal one plus tan square theta होता है और cosec square theta plus one plus cot square theta होता है। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण सूत्र है स्टूडेंट्स, इसको भी आप लोग याद कर लेना ताकि जितने भी प्रश्नावली का हम लोग क्वेश्चंस बनाएंगे तो उसको बनाने में किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। ठीक है स्टूडेंट्स।